नमस्कार दोस्तों, Logical Hindu YouTube Channel में आपका स्वागत है। Manali हिमाचल प्रदेश का एक महत्वपूर्ण पर्यटन स्थल है, जहां हजारों सैलानी घूमने जाते हैं। यही में से एक सड़क रोहतांग दर्रे की ओर जाती है, जो ब्यास गुफा के पास से होकर आगे की ओर जाती है। व्यास मंदिर से इसी सड़क पर लगभग पंद्रह मील आगे एक महत्वपूर्ण आश्रम है, जिसमें दो तीन वृद्ध स्वामी रहते हैं और उनके पास में ही यह हीनू नाम की तरुणी अपने पिता और भाई के साथ अत्यंत सामान्य तरीके से रहती है। पर यह उच्च कोटि की तांत्रिका है। शायद पूर्व जन्म में भी यह कोई महत्वपूर्ण तांत्रिका रही है। यों भी हिमाचल में तंत्र अभी तक जीवित है और कई स्थान तो ऐसे हैं जहां आज भी विज्ञान उसके चमत्कारों को देखकर आश्चर्यचकित रह जाता है। पिछली यात्रा में मैंने इस हीनू को देखा तो मुझे उसका पूर्व जन्म स्मरण हो आया और मैंने उसके यहाँ लगभग दो घंटे बिताए। उसको भी कुछ ऐसा आभास हुआ कि पूर्व जन्म में इस व्यक्तित्व से किसी न किसी रूप में संबंध रहा है। मेरे साथ दस बारह सन्यासियों और गृहस्थ शिष्यों की टोली थी और उसने मेरे कहने पर ऐसे कई तांत्रिक कार्य पल भर में संपन्न कर दिखाए, जो अपने आप में आश्चर्यचकित कर देने वाले हैं। ये ऐसे चमत्कार हैं जिन पर सहसा विश्वास नहीं होता। उसने कुछ ही पलों में सौ सौ के नोटों की वर्षा कर दी और मेरे साथ जो गृहस्थ शिष्य हरिलाल, कृपा शंकर, भिवंडी राम, रमेश डी पटेल थे, उनके पास ये नोट आज भी रखे हुए हैं। भूतों के द्वारा उसने कई कठिन और असंभव कार्य पल भर में करके दिखा दिए। जब रमेश ने कहा कि तुम ऐसी ही तांत्रिका हो तो मेरे घर में एक बक्सा पड़ा है, वह लाकर दिखाओ तो मैं तुम्हें मानूं। और हीनू ने मात्र दो मिनट में ही वह बक्सा रमेश के सामने लाकर रख दिया और उसकी आंखें फटी की फटी रह गई। यही नहीं, अपितु जब मैंने कहा, हीनू, तुम्हें जमीन पर नहीं, अपितु जमीन से छह फीट ऊपर शून्य में ही आसन लगाना है और साधना करनी है, तो उसने मेरे सामने ही शरीर स्थित सभी चक्रों को जागृत किया और अचानक जमीन से छह फीट ऊपर उठ गई। हवा में ही उसने पद्मासन लगाया और ध्यानस्थ हो गई। तीन चार सन्यासी शिष्यों ने उसके नीचे झुककर आ जाकर देखा तो वास्तव में ही शून्य में स्थिर थी।
एक दो गृहस्थ शिष्यों ने तो उसके इस प्रकार के फ़ोटो भी लिए। उसने कहा, मैंने यह साधनाएँ कामाक्षा मंदिर में और उसके पास शमशान में रहकर संपन्न की हैं। मेरे जीवन का एकमात्र उद्देश्य तंत्र को संपूर्णता के साथ समझना है, सीखना है और आज के इस विज्ञान के सामने चुनौती के साथ खड़े होकर दिखा देना है कि तंत्र के माध्यम से धनाढ्य और संपन्न बना जा सकता है। किसी भी प्रकार के कार्यों को संपन्न किया जा सकता है और इसके माध्यम से विज्ञान को चुनौती भी दी जा सकती है। आज भी कोई व्यक्ति उस स्थान पर जाकर हीनू से मिल सकता है और इन आश्चर्यों को, तंत्र के इन अद्भुत चमत्कारों को, भारत की गौरवशाली इस प्राचीन विद्या को अपनी आँखों से देख सकता है, समझ सकता है और अपनी कसौटी पर परख सकता है। वास्तव में ही भारत को अपने पूर्वजों पर, तंत्र पर और हीनो जैसी साधिकाओं पर गर्व है। मैं आशा करता हूँ आपको यह वीडियो पसंद आई होगी। कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।